फाइनली यहाँ पर देखिए RO/ARO में एक बड़ा खुलासा हुआ है कि दावा किया जा रहा है कि जो पेपर लीक हुआ है वो 11 फरवरी से पहले ही लीक हो गया, यानी कि एग्ज़ाम के दिन पेपर लीक नहीं हुआ है, एग्ज़ाम के पहले ही। अब ये कंफर्म नहीं कि एक दिन पहले या दो दिन पहले, बट एग्ज़ाम के एक दिन पहले ही पेपर लीक हो गया। यहाँ पर देखिए कि समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी 2023 की प्रारंभिक परीक्षा में 11 फरवरी से पहले ही पेपर लीक का दावा किया गया है। यहाँ तक कि कुछ छात्रों ने उस दावे में अलफनामा भी लगाया है, मतलब इतना उन्होंने एकदम कंफर्म बता दिया है। और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आज से दो दिन पहले छात्रों को दौड़ा दौड़ा कर मारा गया है। ये तो यहाँ की शासन व्यवस्था है। कल और परसों जो है पूरे दिन बारिश होती रही, फिर भी छात्र लगातार बारिश में डटे रहे और आज भी जो है लगातार, चाहे रात हो चाहे दिन हो, लगातार छात्र जो है सिविल लाइंस में प्रतियोगी छात्र धरना दे रहे हैं। ठीक है, और यहाँ पर देखिए जो है क्लियर कुछ बताया गया है कि नीचे एक लाइन खिंची हुई है तथा इसके नीचे बाईं तरफ सी टू लिखा हुआ है और दाहिने तरफ एक बार कोड भी छपा है। वायरल पेपर के किसी भी पेज पर ऐसा कुछ भी नहीं लिखा है। अब या तो इसे क्रॉप करके हटा दिया गया है या फिर केवल प्रश्नों को ही टाइप किया गया है। मतलब दुनिया भर का इतना यहाँ पे अब बयान जारी हो रहा है। और एसटीएफ जो है 2016 में जिस तरीके से उसने किया था कि उसे रिपोर्ट प्रस्तुत करते करते अठारह हो गए, उसके बाद दुनिया भर का ज्वाइनिंग करते करते उन्नीस बीस हो गया। तो छात्र वही चाह रहे हैं कि इस बार ऐसा ना हो और तुरंत परीक्षा रद्द करके फिर से जो है नई परीक्षा कराई जाए। और यहाँ पर देखिए लगातार साक्ष्य सामने है तो लंबी जांच का दिखाया दिखावा क्यों, यानी छात्र कह रहे हैं कि जब पूरा साक्ष्य हम आपको सौंप रहे हैं तो आप फिर जांच वाँच ये सब क्या कर रहे हैं, जब भाई पूरा प्रमाण आपके सामने है। और फिर लगातार यहाँ पर देखिए परीक्षा निरस्त कराने के लिए धरना लगातार तब तक जारी रहेगा जब तक जो है गवर्नमेंट या फिर कोई भी हस्तक्षेप करके इस परीक्षा को रद्द नहीं कर देता। और यहाँ पर देखिए जो है लगातार जो छात्र नेता है उसने जो है राष्ट्रपति से इच्छा मृत्यु की भी मांग कर दी है प्रयागराज के छात्र नेता ने, और जिनका नाम आदर्श भदौरिया है, और उन्होंने राष्ट्रपति से पत्र लिखकर इच्छा मृत्यु की मांग की है। और यहाँ पर देखिए जो है आदर्श का कहना है कि 25 फरवरी को पुलिस ने उसे कमरे में पकड़ा और 5 दिन तक अनधिकृत तरीके से हिरासत में रखा। उनका और परिजनों का मानसिक शोषण हुआ है। ऐसे में अब इच्छा मृत्यु के अलावा कोई रास्ता नहीं बचा। यानी कि पूरा प्रमाण है, सब छात्र पूरा प्रमाण सौंप रहे हैं आपको, और आप एसटीएफ पता नहीं क्या जांच का दिखावा कर रहा है। जांच उसकी की जाती है जिसका कोई प्रमाण नहीं होता, उसको प्रमाण ढूंढना पड़ता है। पूरा प्रमाण है, सब कुछ है, फिर भी आप, बट आपकी क्या राय है, मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ कि इस प्रशासन में इस तरीके से पता नहीं क्या क्या। आपकी क्या राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।